ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। मैं हूं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. आज की पांच बड़ी खबरें आपको दिखाते हैं। मुम्ब्रा तनवर नगर डीजी मॉल के पास सड़क किनारे खुला हुआ गटर हादसों को न्योता दे रहा है। इस पर ढक्कन नहीं है, चारों तरफ से लकड़ी से ढका गया है। तेज बारिश में जलभराव होता है तो कोई भी रास्ता चलने वाला इसमें गिर सकता है। आपको मुम्ब्रा शहर में ऐसे कई गटर मिलेंगे जिसमें ढक्कन नहीं है, जो कभी भी हादसे हो सकते हैं। मुम्ब्रा में एक Ola कार और एक प्राइवेट कार की किसी अज्ञात व्यक्ति ने कांच तोड़ दिया है। इसके पहले भी ये दोनों गाड़ियों की कांच अज्ञात व्यक्ति ने तोड़ दिया था, मगर अब दोबारा कांच तोड़े जाने पर शाहिद खान और राम निहाल शर्मा ने पुलिस में इसकी शिकायत की है। mumbai और thane में लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, जगह जगह जल भराव हो गया है। तो वहीं लाइफलाइन कही जाने वाली mumbai की Local ट्रेनों पर भी बारिश का असर पड़ा है। देरी से ट्रेनें चल रही हैं, जिसकी वजह से ट्रेनों में काफ़ी भीड़ है। इसी तरह गुजरात के Valsad में भी मूसलाधार बारिश से हाहाकार मचा हुआ है। कई इलाकों में बारिश की वजह से सड़कें नदी में तब्दील हो गई हैं, लोग बेघर हो गए हैं। गांव में फंसे हुए लोगों को निकालने के लिए आपदा प्रबंधन की टीम राहत बचाव कार्य में लगी हुई है। राजस्थान के अलवर में baba Balak Nath का हेलीकॉप्टर क्रैश होते होते बच गया। लैंडिंग के दौरान हवा में गोल गोल घूमने लगा। इसमें सवार baba Balak Nath की सांसें ऊपर नीचे होने लगी, मगर पायलट ने बड़ी ही सूझबूझ के साथ हेलीकॉप्टर की लैंडिंग की। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.